हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो हमारा क्वेश्चन है कि भारत में जनसंख्या वृद्धि के कारणों की व्याख्या कीजिए। क्या जनसंख्या वृद्धि भारत के आर्थिक विकास में बाधक है? तो ये जो क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का जो है मैं आप लोगों को आज आंसर बताने वाला हूँ। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसका जो आंसर होगा एकदम इजी तरीके से आप लोगों को बताऊंगा, ताकि अगर ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आता है तो उस टाइम जो है आप इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो कर पाएँ। तो चलिए ये जो क्वेश्चन है इसका जो आंसर है वो अभी जो है मैं आप लोगों को बताता हूँ। उससे पहले जो है अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ है तो एक बार लाइक कर लीजिए, और आपने अगर जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप लोगों के साथ जो हमारा WhatsApp Group है उसका लिंक शेयर किया हुआ है। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को जो हमारा WhatsApp Group है वो ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए ये जो आंसर है वो अभी हम आ, मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए आंसर में क्या होगा कि भारत में जनसंख्या वृद्धि के कई कारण हैं और इसके प्रमुख कारणों में शामिल हैं। तो इसी में जो है जो आ, पहला हो जाएगा हमारा हेडिंग जन्म दर में कमी। तो जो जन्म दर में कमी जो है हेडिंग हो जाएगी आप लोगों की। उसके बाद देखिए इसमें क्या होगा कि अंतिम कुछ दशकों में चिकित्सा, स्वास्थ्य सेवाएं और जीवन की गुणवत्ता में सुधार ने जन्म दर में वृद्धि को कम किया है। ठीक है, फिर नेक्स्ट है इसी में हमारी मृत्यु दर में कमी। तो इसमें हम लिखेंगे कि मृत्यु दर में भी सुधार ने जनसंख्या वृद्धि को बढ़ाया बढ़ावा दिया है। बेहतर स्वास्थ्य सेवाएं और अन्य कारणों से मृत्यु दर में कमी हो रही है। फिर नेक्स्ट है इसी में परिवार नियंत्रण में कमी। कुछ क्षेत्रों में परिवार नियंत्रण की अधिक कमी ने जनसंख्या को बढ़ावा दिया है। यह एक सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन का परिणाम है। फिर नेक्स्ट हेडिंग हो जाएगी बाल्यवस्था में सुरक्षा। तो इसमें देखिए बच्चों की बाल्यवस्था में सुरक्षा में सुधार ने बच्चों की मृत्यु दर को कम किया है, जिससे जनसंख्या वृद्धि होती है। फिर नेक्स्ट है इसी में जीवन कौशल और रोजगार। तो इसमें देखिए अधिकांश लोगों के पास आदेशिक रूप से जीवन कौशल और रोजगार के अवसरों की अधिकता है, जिससे वे अपने परिवार को आर्थिक रूप से सहारा दे सकते हैं, जिससे जनसंख्या में वृद्धि होती है। फिर इसी में आगे देखिए जनसंख्या वृद्धि भारत के आर्थिक विकास में बाधक हो सकती है अगर इसे सही तरीके से नहीं प्रबंधित किया जाता है। यदि जनसंख्या को व्यावसायिक और सामाजिक सेवाएं सेवाओं तक पहुंचाया नहीं जाता है तो इससे आर्थिक प्रणाली पर दबाव पड़ सकता है। बड़ी जनसंख्या को सही रूप से प्रबंधित करने के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाएं और रोजगार के अवसरों का सही तरीके से प्रदान किया जाना चाहिए।
तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का जो है आंसर। होप कि आपको जो ये आंसर है वो समझ आया हो, और अगर आपको ये वीडियो जो है हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा। अगर चैनल पे जो है आप पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और WhatsApp Group Join कर लीजिएगा हमारा, जिसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, तो आप लोग जो है क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं सभी। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and have a good day.